बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा त्रिभुज प्रश्नावली वन के ए bharti bhawan का बुक आप देख रहे हैं, हाई स्कूल प्राथमिक गणित टू das gupta के द्वारा लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर चौदह का पहला और चौदह का दूसरा आज की इस वीडियो में बहुत इजी तरीके से solution कराऊंगा। उससे पहले रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन में ऑल जरूर कर लीजिएगा। चौदह का पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपके पास बुक होगा तो आप देखिए बुक में भी है। यदि त्रिभुज एबीसी में एंगल बी, एंगल बी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बड़ा छोटा का चिन्ह होता है, लेकिन मैं यहाँ पर एंगल इसे लेकर यूज करता हूँ क्योंकि आप लिखना चाहे तो ऐसे एंगल तो बी हम करेक्ट वे में चाहे करें तो ये ऐसे लिखाता है, लेकिन कंप्यूटर में टाइपिंग करने में एंगल आ नहीं रहा है, बहुत हार्ड होता है, इसीलिए मैं इसे यहाँ से ये इसे यूज कर दिया हूँ। आप ऐसे लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, वैसे आपके पास फिगर है तो फिगर से आपको कंप्लीट हो जाएगा। तो हम यहाँ पर आपको बता रहे थे कि एंगल बी बराबर एंगल सी हो और ए बी जो है ए सी पर क्रमशः बिंदु डी और ई इस प्रकार लिया जाए कि बी डी के बराबर क्या हो जाएगा, बी डी के बराबर क्या हो जाएगा, तो बी डी के बराबर हो जाएगा सी ई। तो सिद्ध कीजिए कि डी ई जो है वह समांतर है बी सी का। डी क्या है, ये जो देख रहे हैं ना, डी ई जो है वह समांतर है बी सी का, ये क्वेश्चन में सिद्ध करना है। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि चित्र नंबर एक चित्र से स्पष्ट है, यहाँ यानी फिगर से स्पष्ट है, आप लिख सकते हैं कि चित्र से स्पष्ट है कि ए बी जो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ए यहाँ देखिए ए बी जो देख रहे हैं ए बी बराबर क्या है ए सी, यानी कि दोनों का मान बराबर है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर देख लीजिए, आपको यहीं पर समझना है, ठीक है। हम यहाँ पर ले लेते हैं इसको, लेकिन इसको लेंगे तो यहाँ पर मिटाने में प्रॉब्लम होगा, इसलिए आपको यहाँ से ध्यान से देखना है। देखिए इसमें क्या कह रहा है कि ए बी देख रहे हैं कि यहाँ से खींच रहा है ए बी, ए बी और माइनस में बी डी, एक बार क्या किया है पूरा ले लिया है ए बी और माइनस में बी डी, ठीक है, बराबर में फिर क्या किया है ए सी और माइनस में ई सी, यानी इस दोनों को, इसमें ए डी को नहीं लिया, इसमें ए ई को नहीं लिया। यानी जब हमको ए डी का मान निकालना होगा तो हम पूरा में से इस बी डी को घटाएंगे तो ए डी का मान निकलेगा। उसी तरह से ए सी का मान निकालना होगा तो सॉरी ए ई का मान निकालना होगा तो ए सी में से इसी को घटाएंगे तो ए ई का मान निकल जाएगा। तो A B minus B D, देखिए पूरा और माइनस में बी डी किसका मान आ गया, ये ए डी का मान आ गया, तो हम यहाँ पर क्या लिखे, ए डी लिखे, ए डी, ठीक है। इधर देखिए ये पूरा है ए सी और माइनस में ई सी, किसका मान होगा, ए ई का मान होगा, तो हम यहाँ पर लिखे ए ई। अब यहाँ पर ए डी बराबर ए ई है, जब ए डी बराबर ए ई है यानी पहला त्रिभुज इसमें जो आ रहा है वो बराबर है, इसीलिए क्या हो जाएगा ए डी बटे ए डी बटे बी डी या डी बी बराबर ए ई बटे ई सी या सी ई, ठीक है।
अब हम यहाँ पर ये लिख सकते हैं। जब हम ये लिख सकते हैं तो हमको यहाँ से कोई प्रॉब्लम नहीं है और आपको भी समझ में आ गया होगा कि यही हमको सिद्ध करना था। और जब ये दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे तो ये ऑटोमेटिक ये उसका रूल ही होता है कि जब त्रिभुज में एक दूसरे के ये जो है थेल्स प्रमेय का थ्योरम वन से ही सिद्ध हो जाता है, इसीलिए ये क्या हो जाएगा, डीई जो है वो समांतर है बीसी का, इसीलिए क्या हो जाएगा, डीई जो है समांतर है बीसी का। थेल्स प्रमेय के पहले थ्योरम में ही मैं आपको, आपको बता दिए हैं कि जब डीई जो है समांतर है बीसी का तो एडी बटे डीबी या एई बटे ईसी हो जाता है। ये थेल्स प्रमेय का पहला थ्योरम में ही बताया जाता है। तो चौदह का पहला क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। अब चौदह का दूसरा क्वेश्चन भी देख लेते हैं। चौदह के दूसरा क्वेश्चन आपको यही है, बस उसमें क्या करना है तो उसमें यहाँ पर डी और यहाँ पर ई के जगह क्या कर दिया है, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर रख दिया है पी, क्या रख दिया है, यहाँ पर रख दिया है पी और यहाँ पर रख दिया है क्यू, बस फिगर सेम टू सेम है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर दूसरे क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। तो चौदह का दूसरा है, बगल के चित्र में एपी बटा पीबी बराबर ए क्यू बटा क्यू सी एवं एंगल एपी क्यू बराबर एंगल ए सी बी, तो सिद्ध करें कि एबीसी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। ये आपका चौदह का दूसरा क्वेश्चन है। हाँ, आप चैनल पर नए हैं और वीडियो पसंद आ रहा है, जो मैं आपको समझा रहा हूँ वो भी आपको समझ में आ रहा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि इसीलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एपी बटा पीबी बराबर ए क्यू बटा क्यू सी होगा। क्यों? इसीलिए क्योंकि यहाँ पर एपी जो है वो बीसी के समांतर है। एपी जो है वो बीसी के समांतर, एपी जो है, एपी जो आप देख रहे हैं ना, एपी यहाँ पर आप देख रहे हैं कि देख रहे हैं ना, आप देख रहे हैं ना, देख रहे हैं पीक्यू जो है, तो यहाँ पर हम देख लेंगे। तो चौदह का दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि बगल के चित्र में एपी बटा पीबी बराबर ए क्यू बटा क्यू सी एवं एंगल एपी क्यू बराबर एंगल ए सी बी, तो सिद्ध करें कि एबीसी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। चौदह का दूसरा कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि एबीसी क्या है, एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तेरह सॉरी चौदह का पहले क्वेश्चन में यहाँ पर डी और ई था, यहाँ पर पी और क्यू है, फर्क बस इतना ही है। मैं आपको यहाँ पर समझा दूं, लिखेंगे यहाँ पर क्या लिखना है, यहाँ पर लिखना है कि चूंकि, यहाँ पर लिखेगा चूंकि का साइन देगा चूंकि, ठीक है, एपी बटा पीबी बराबर जो है एपी बटा पीबी बराबर क्या है, ए क्यू बटा क्यू सी है, इसीलिए इसमें क्या हो जाएगा, इसमें पी क्यू जो है वह समांतर हो जाएगा बी सी का, इसमें क्या हो जाएगा, पी क्यू जो है वह बी सी का समांतर हो जाएगा, इसीलिए एंगल ए पी क्यू, इसीलिए क्या हो जाएगा, एंगल ए पी क्यू बराबर angle A B C, angle A P Q बराबर एंगल ए बी सी हो जाएगा।
और एंगल ए पी क्यू बराबर एंगल ए सी बी हो जाएगा। ये क्वेश्चन में ही दिया हुआ है क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं कंडीशन दिया हुआ है कि ए पी क्यू बराबर एंगल ए सी बी है, ठीक है। अतः एंगल ए सी बी बराबर क्या हो जाएगा, ए बी सी हो जाएगा। मतलब जब ये दोनों एक दूसरे के बराबर होगा तो ए बी सी बराबर क्या हो जाएगा, ए सी बी भी हो जाएगा, ठीक है। जब ये दोनों एक दूसरे के बराबर होगा तो ये वाला दोनों का है ना ए सी ए बी सी वाला ए सी बी के बराबर होगा। अब यहाँ पर लिखेंगे इसीलिए ए बी बराबर ए सी बराबर कोण की सम्मुख भुजाएं क्या है, इसीलिए ए बी बराबर ए सी बराबर कोण की सम्मुख भुजाएं हैं। ये हिंट्स जो है आपको जी पंद्रह में भी मिल जाएगा और थोड़ा सा उसमें चेंज किया हुआ है जो मैं आपको यहाँ पर लास्ट में लिख दूंगा। तो यहाँ पर लिखना अतः जब ये बराबर देख रहे ए बी बराबर ए सी है, ए बी बराबर ए सी है, इसे यही सिद्ध हो जाता है कि अतः त्रिभुज ए बी सी क्या है, अतः त्रिभुज ए बी सी समद्विबाहु त्रिभुज है, ये सिद्ध हो गया। तो ये था चौदह का दूसरा क्वेश्चन। तो चौदह का दूसरा क्वेश्चन आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि क्वेश्चन समझ में आ गया है और इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।